सेलो फ्रेंडस मैं रहूल कुमर पांडे आप सभी लोगों के बीच आज तैंस का पार्ट वअन लेकर आया हूँ और मैं कोशिज करूँगा कि meant सबी लोगों को tense में जो भी confusion हो वो आज मैं दूर कर सुखूं तो जैसा कि आप सबी लोगों को पता है कि tense तीन प्रकार के होता है present tense, past tense और future tense ये नीचे जो अक्छर लिखे गए हैं सबसे पहले जबी भी हमको translation बनाना होता है translation बनाने के लिए आपको tense पहचान लेना ज़रूरी है tense पहचानने के लिए ये जो present, past, future के नीचे ये जो हिंदी के अक्छर, word जो लिखे हुए हैं उनको समझना ज़रूरी है जैसे present tense प्रिजंट प्रिजंट अक्छर प्रिजंट अक्छर आपको अक्छर आपको मिलेंगे ही मिलेंगे उसी प्रकार past tense में आपको था थी थे या यह यह और future में गागी गे मतलब यह वो अक्षर है आपको यह बताएंगे कि यह जो sentence दिया गया है वो sentence आपका present tense है कि past tense है या future tense है जैसा कि नीचे कुछ sentences लिखे हुए हिंदी में इसे हमें यह पैचानने में यह confusion दूर हो जागा कि यह कौन सा tense है present है past है यह future tense है जैसा कि पहला sentence है आपका रामघर जाता है रामघर जाता है कि आप आखरी अक्षर देखिए आखरी अक्षर में आपको हो अक्षर मिल रहा है लास्ट अक्षर से आपको यह पता चल जाएगा कि यह sentence जो है आपका past tense है उसके बाद तीसरे sentence में आप देखेंगे इवेश अब दिल्ली पहुंश चुके होंगे में आप आखरी अक्षर देखें गे आ रहा है मतलब मींस गह अक्षर तो गह अक्षर से आपको यह पता चल ज कि यह future tense है नीचे बढ़ता है नीचे देखता है कि अब जितने भी tenses होता है तीन अलग-अलग tenses में अगर हम present की बात कर रहे हैं तो present मतलब होता है वर्तमानकाल और इस present के भी four parts होता है जैसा कि आपको दिख रहा है कि present tense में present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous यह चार इसके parts होता है तो इ present parts में भी present में केवल हो अक्षर से आपको यह नहीं पता चल पाएगा कि यह present के four parts में से कौन सा part है तो इसलिए हमें यह indefinite, indefinite संबंदित यह जो अक्षर दिये गए हैं इनको आपको ध्यान से समझना पड़ेगा जैसे indefinite जो sentence होगा अगर वो present indefinite sentence है तो इस sentence में आपको ता है, ती है, ते हैं आपको दिखाई देगा अगर present continuous है तो present continuous tense के last में आपको रहा है रही है रहे हैं यह आपको दिखाई देंगे अगर present perfect के हम बात करें तो present perfect में आपको चुका है, चुकी है, चुके हैं यह आपको मिलेगा और अगर present perfect continuous के अगर हम बात करें तो perfect continuous में आपको रहा है रही है रहे हैं plus time यहाँ पे आप लोग यह देख रहे होंगे कि continuous और perfect continuous इन दोनों में एक similarity है वो है रहा है रही है रह लेकिन एक छोटा सा अंतर यह है कि इसमें आपको प्लस time एट कर दिया गया प्लस time मतलब इसमें समय का होना भी पहया जाता है means जैसे हम यह कह दें कि मैं खाना खा रहा हूं तो अगर सिंपली अगर खा रहा हूं, खा रही है, खा रहे हैं अगर यह आता है तो continuous है और अगर उसमें time जोड दिया जाए, जैसे मैं 2 घंटे से खाना खा रहा हूँ, मैं पिछले 10 मिनट से खाना खा रहा हूँ, तो इस condition में हम समझ जाएंगे कि ये perfect continuation, आगे कुछ अभ्यास करते हैं, exercise करते हूँ, exercise से आपका जो भी थोड़ा बहुत confusion होगा, वो दूर हो जाग रहा हूँ से आपको पता चल जागा कि ये जो sentence है ये आपका present continuous tense है, अगर दूसरे sentence के हम बात करें, वे सब अपने पिता जी को पत्र लिख रहे हैं, पत्र लिख रहे हैं, इसमें रहा है, रही है, रहे हैं, जब भी आपको किसी भी sentence के लाश्ट में रहा है, रही है, रहे ह अगर दिखाई दे तो आप समझ सकते हैं कि वो present continuous tense है तीसरे sentence को अगर हम पढ़ते हैं उसमें लिखा है कि शान खे तो जोत चुका है इस sentence के last में आप देखेंगे चुका है तो आपको उपर उपर ये जो लिखा हुआ है कि present perfect tense में चुका है चुकी है चुके है ये सबा रहा है तो जिस भी sentence के last में आपको चुका है चुकी है चुके है अगर दिखे तो आप समझ जाए कि ये present perfect tense है चुका है चुकी है चुके है means कि इस sentence में जो भी कार होते हैं वो एकदम perfectly done हो चुके है perfectly done मतलब पूरे तरीके से समाप्त हो चुके है तो अगर इस sentence में अगर ऐसा भी हो किसान खेत जोत लिया है जोत चुका है अगर इस तरह की भी है तो आप थोड़ा सा इसमें अपना sense लगा करके समझ सकते हैं कि किसान खेत जोत लिया है जोत चुका है दोनों ही types में कोई difference न continuous में एक छोटी सी similarity है कि present continuous और perfect continuous present perfect continuous दोनों के last में आपको रहा है रहे है आपको दिखाई देगा लेकिन present perfect continuous में आपको time भी जोड़ दिया गया है time जोड़ देने का मतलब जैसे उपर आपका लिखा हुआ है मैं अपना पाठ याद कर रहा हूं तो अगर केवल रहा हूं र present continuous tense है अगर इसमें time जोड़ दिया जाए जैसे दो घंटे से तो राकिस दो घंटे ससनान कर रहा है इसमें समय भी जोड़ दिया गया है और last में आपको रहा है रही है रहे है यह भी आ रहा है तो आप समझ जाएगा कि यह present perfect continuous tense है last exercise में देखेंगे हम सब बाजार जाते हैं हम सब बाजार जाते हैं इस sentence के last में आप देखेंगे ते हैं तो ते हैं आपको present indefinite tense में बताए गया है कि जिस भी tense के last में आपको ता है ता है ती है ते है अगर दिखाई दरा है तो समझ जाएगे कि वो present indefinite tense है नेक्स्ट ओ पास्टेंस में आप देखेंगे past tense मिंस भूत काल वो समय जो बीत चुका है तिसके भी वही same parts है present, past, future इन तीनों में आपको इनके parts हैं वो सभी सबके similar हैं एक ही हैं इसमें कोई अंतर नहीं है जैसे present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous, same ठीक वैसे ही past indefinite, past continuous, past perfect और past perfect continuous इसमें भी tenses को पैचानना ज़रूरी है जैसे past indefinite के, इसमें जो past indefinite के sentences होगे उनके last में ता था थी, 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 थे, या यह, इन सभी अक्षरों से आप पैचान लेंगे, easily पैचान लेंगे कि यह past indefinite tense है और अगर रहा था, रही, थी, रहे थे, अगर आ रहा है तो आप easily पैचान लेंगे कि यह past continuous tense है, चुका था, चुकी थी, चुके थे, अगर आ रहा है तो आप आसानी से पैचान सकते हैं कि यह आपका perfect tense है, और same चीज है, यहाँ भी continuous और perfect continuous में देखेंगे, तो रहा था, रही, थी, रहे थे, दोनों में same है, बस इसमें time जूड़ गया है, जूड़ गया है, next exercise इसको भी समझता है, लिखा हुआ है, पहला sentence लिखा हुआ है, किशान हर साल फशल बोते थे, तो बोते थे, last में आपको क्या दिख रहा है, आपे ते थे, तो ते थे, ता था, ती थी, ते थे, आपको बताए गया है कि वो past indefinite tense में आते हैं, दूशरे sentence में लिखा हुआ है, माता जी खाना पका रही थी, तो पका रही थी, इसके last में आप क्या देख रहा है, रही थी, रहा था, रही थी, रहे थे, अगर ये सब किसी sentence के last में आता हैं, तो आप समझ जाएए कि वो past continuous tense है, next, माली बगीचे से फूल तोड़ चुका था, तो इसी sentence में दिखाई दे रहा है, तो निशन्दे आप समझ सकते हैं कि ये past perfect tense है, at last देखेंगे कि sentence आपका नेता जी शुबशे भासट दे रहे थे, ये आपका क्या है, दे रहे थे, रहा था, रही थी, रहे थे, प्लस इसमें time सुबशे जोड दिया गया है, तो आप समझ सक करते हैं कि ये past perfect continuous tense है, तो इस तरह से इस छोटे से वीडियो में मैं आप सभी लोग के बीच में present और past, present और past के बीच में क्या difference है, ये मैंने आपको बता दिया, कोई भी translation बनाने के लिए इन चीजों का जानना जरूरी है, क्योंकि tense के जितने भी parts हैं, जितने भी parts हैं, उ इन सभी parts में अलग-अलग rules दिये गए हैं, उन अलग-अलग rules के help से ही आप क्या करेंगे, उन translation को बना पाएंगे, और जैसा कि आप सभी को पता है कि translation की जानकारी होना हम सभी लोग के लिए बहुत ही आवश्यक है, अगर हम speaking करना चाहता हैं, या फिर कुछ basics भी जानकारी अगर हमें चाहिए, तो इन translation के इन सब चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए, तो ऐसे चोटे-चोटे parts में हम इस tense को cover करेंगे, तो जो भी आपको confusion है, वो comment में आप लोग बता सकते हैं, बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी लोग का, अगर आपको थोड़ा भी अगर समझ में आया हो, तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और दूसरे बच्चे, अगर आपको लगता है कि हाँ, ये दूसरे बच्चों के लिए भी काम आ सकता है, तो आप इस वीडियो को जरूर से जरूर सेयर करें, अन्यवाद